मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ, उस काम में लगा हूँ एक और ऐसी ही भाजी है, अपने घर में हम चाहें तो उप्योग करें, चाहें तो ना करें इसमें मेरा आग्रह नहीं है, आपके ऑप्षन के लिए छोड़ता हूँ, उस भाजी का नाम है कांदा तो चाहिए चाहिए, कुछ को नहीं चाहिए, जो जहन धरम को पालन करते हैं, चुस्त वैशनम हैं, उनको ये कांदा में चलता, लेकिन जो जहन धरम का पालन में करते हैं, उनके लिए कांदा चलता, तो मेरे आपके इसलिए मैंने का आग्रह नहीं है, आप चाहें तो उप अगर पित्त खराब है किसी का, पित्त खराब आप समझते हैं, जैस बनना, कट्टी-कट्टी डकार आना, मुह में पानी आना, सतप जडड़ होना, खाने को पाचन नहीं होना, ये सब पित्त की तकलिक है, वमन होना, उल्टी होना, वमिटी होना, ये सब पित्त की, तो पित् Kandar अभी बता रहा हूं. Kandar है Kandar पित्च को शांत करने की सबसे अच्छी होशज़ है, Pth की खराबी से शरीर इतने भी रोगों में फस्ता है, सब रोगों को ठीक करने की दाक्त kandar है, जैसे apmCONR, गर्मी असल गर्मी में sun stroke हो गया, लु लग गई आगा, अब लू के आखों का एक रोग होता है, जिसको कैटरेक्ट कहते है, मोधिया बिंदु को गलानी की टाचत अगर गुनिया में किसी चीज में है तो वो कांदे की रस में, बिना ओकरेशन अगर आपको आखे ठीक रस ने हैं, तो कांदे का रस तत आखों में डाली है, जिंदगी बर आप च किसी को भी मोधिया बिंद हो गया हो, और आप नहीं चाहते कि आपका ऑपरेशन हो, या आपके पास ऑपरेशन करानी के लिए पैसा नहीं है, तो आप कांदे की रस से मोधिया बिंद को गला सकते हैं, और आखे ठीक कर सकते हैं, इसको कितने दिन लेना है, कैसे लेना है, इ पागज पहन होतों लिख लिए चौंकि ये बहुत काम आये था एक चम्मच पांडरे कांडे का रस्थ देखिए कांड़ा एक ही काम का है जिसको पांडरा कांड़ा कैसे ये लाल वाला किसी काम का नहीं और शदी गुण जो है वो सफेद प्याज में ही है पांडरे कांडे में ही है लाल वाले में कोई आउशदी गुण नहीं है वो तो खाने के लिए आप खा सकते हैं आउशदी गुण उसमें नहीं है आउशदी गुण जो है वो पांडरे कांडे में ही है तो पांडरे कांडे का एक चम्मच रस ले लीजे एक चम्मच इसमें लिंबू का रस मिलादी जे, एक नीबू आता है जिसको बेदाना नीबू कहते हैं, जिसमें ज़्यादा बीज नहीं होते हैं, तो बहुत अच्छा है, तो एक चम्मच लिंबू का रस, एक चम्मच पांडरे कांदे का रस, फिर इसमें आप मध मिलादी ज लगबत तीन से चार चमच मद और इसी में एक चमच गुलाब जल मिला दे जाए ये चारों को मिलाकर एक बाटली में भरके रख ली और खुब अच्छे से हिलाकर एक-एक थे मांख में डाली एक महीने लगा कर डाल दिया तो मोतिया बिंदा आपका कटके निकल जाए गुलाब जल एक चमच जितना आपका कांदे का रस उतना ही गुलाब जल उतना ही नीगु का रस लेकिन मद इसमें तीन से चार पट जाते हैंने तीन से चार चमच मद अब ये जो सुल्यूशन तयार हुआ है इसको बाटली में बरके रखेंगे चार पाच महीने ये खराब नहीं होता इसको रूम टेंपरेचर पे भी रखा जा सकता है जरूरी नहीं है कि हमेशा इसको फ्रेज में रखना खाली सीधे रूम टेंपरेचर पे रखते रात में सुते समय एक एक दो दो थे मांख में डालते रहे एक सवा महीने के बाद आपका पोतिया बिन्द खतम कर देगा। और एक बीमारी है आँखों की जिसको ग्लुकोमा कहते हैं ग्लुकोमा माने काला पानी आखों में हमेश परदा है ना ये खिच जाता है आगे या पीछे उसमें भी ये सबसे अच्छा कामात है दोस्तों सबसे पहले तो चैनल सबस्क्राइब करें फिर लाइक कमेंट और शेयर करें और हां हमारा एंडरोड एप डाउनलोड करना ना भूलें